Bread pizza या bread pizza सैंडविचेस आपने कई तरीके से ट्राई किए होंगे, पर क्या आपने कभी इस तरीके से bread pizza sandwich ट्राई किया है? अगर नहीं तो इसे बनाइए, आपको बहुत पसंद आएगा। चलिए फिर फटाफट से देख लेते हैं कि इसे कैसे बनाना है।
बोल में हम ले रहे हैं एक कटा हुआ प्याज, आधी कटी हुई शिमला मिर्ची, बॉईल किए हुए कॉर्न्स हमने आधा कप लिए हैं, एक कटा हुआ टमाटर। अब इसमें हम डाल देंगे नमक स्वाद के अनुसार, इसके साथ ही आधा चम्मच ऑरिगेनो, एक चम्मच रेड चिली फ्लेक्स, एक चम्मच काली मिर्च का पाउडर लिया है हमने और दो चम्मच हमने इसमें मेयोनीज़ डाला है। मेयोनीज़ आप चाहें तो थोड़ी ज़्यादा भी डाल सकते हैं। सारी चीज़ों को अब हम बढ़िया तरीके से मिक्स कर देंगे। अब जैसे ही ये सारी चीज़ें मिक्स हो जाएंगी, एक बढ़िया सी टॉपिंग बनकर तैयार हो जाएगी। तो ये देखिए सारी चीज़ें अच्छे से मिक्स हो चुकी है, फिलिंग हमारी बनकर तैयार है। तो इसे अब हम साइड में रख देते हैं। अब हम बनाएंगे गार्लिक बटर, जिसके लिए यहाँ पर हम ले रहे हैं दो बड़े चम्मच बटर के। बटर को हमने थोड़ा सा मेल्ट करके लिया है, आप चाहे तो सॉफ्ट बटर भी ले सकते हैं। इसमें हम मिलाएंगे लहसुन। लहसुन को हमने ग्रेट कर लिया था पहले ही, चार से पाँच कलियाँ लहसुन की है। थोड़ा सा हरा धनिया लेकर सारी चीज़ों को हम अच्छे से मिक्स कर देंगे तो जो गार्लिक बटर है वो बनकर तैयार हो जाएगा। अब हमने यहाँ पर एक bread ले ली है। bread पर हम लगाएंगे जो फिलिंग हमने तैयार की थी प्याज, टमाटर, शिमला मिर्ची वाली, वो फिलिंग हम इसके ऊपर अच्छे तरीके से लगाकर हल्का हल्का सा प्रेस कर देंगे। अब इसके ऊपर हम लगा रहे हैं मोज़रेला चीज़। आप चाहें तो जो भी चीज़ आपके पास में अवेलेबल हो वो आप यूज़ कर सकते हैं। तो यहाँ पर मेरे पास मोज़रेला था तो मैंने वो यूज़ किया है। इसके बाद में थोड़ा सा रेड चिली फ्लेक्स ऊपर से डाल देंगे, थोड़ा सा ऑरिगेनो भी डाल देंगे। आपके पास जो भी इटालियन हर्ब्स रखे हुए हैं आप वो यूज़ कर सकते हैं। इस bread को अब हम ऐसे उठा कर साइड में रख देंगे। एक दूसरी bread मैं यहाँ पर लूँगी, आप चाहें तो ब्राउन bread भी यूज़ कर सकते हैं, मैंने यहाँ पर वाइट bread लिया है। अब ये जो दूसरी bread है इसके ऊपर हम लगाएंगे चीज़, मोज़रेला चीज़ ही यूज़ किया है यहाँ पर भी मैंने। चीज़ के ऊपर हम डाल देंगे चिली फ्लेक्स, थोड़ा सा थोड़ा सा ऑरिगेनो। तो ये जो bread है ये हमारा सबसे लास्ट वाला लेयर रहेगा। इसके ऊपर ये जो लेयर हमने bread का पहले तैयार किया था टॉपिंग वाला, वो हम इसके ऊपर रख देंगे और तीसरे bread से हम इसे कवर कर देंगे। ये लीजिए हमारा जो सैंडविच है वो तैयार हो गया है। तवा ले लेंगे, tawe पर लगाएंगे गार्लिक वाला बटर जो हमने पहले से ही तैयार करके रखा था। अब जो सैंडविच हमने बनाया था वो हम इसके ऊपर रख कर मीडियम फ्लेम पर इसे अच्छे से हम सेक लेंगे। ऊपर का जो bread स्लाइस है उसके ऊपर भी हम गार्लिक वाला बटर जो है अच्छे तरीके से एकदम स्प्रेड कर देंगे। थोड़ी देर मीडियम फ्लेम पर इसे बढ़िया क्रिस्पी होने देंगे और उसके बाद बहुत ही आराम आराम से संभलते हुए हम इस सैंडविच को पलट देंगे। अब जैसे ही हम सैंडविच को पलट देंगे हम गैस को बंद कर देंगे, इस बात का आप ध्यान रखिएगा। गैस को बंद करने के बाद हम यहाँ पर ऊपर जो ये bread है जो हम ऑलरेडी सेक चुके हैं उस पर लगाएंगे हम टोमेटो केचप। आप चाहें तो पिज़्ज़ा सॉस भी लगा सकते हैं अगर आपके पास में रखा हुआ है तो। टोमेटो केचप के बाद में हम वही फिलिंग मेयोनीज़ वाली जो हमने बना कर रखी थी वो हम इसके ऊपर अच्छे से डाल देंगे। अच्छे तरीके से हम पूरी फिलिंग को स्प्रेड कर देंगे। इसके साथ ही दोबारा हम इसके ऊपर चीज़ लगा देंगे। मोज़रेला चीज़ हमने यूज़ किया है तो वो हम अच्छे से डाल देंगे इसके ऊपर, बढ़िया तरीके से स्प्रेड करेंगे। फिर से चिली फ्लेक्स हम लोग ऊपर से स्प्रिंकल करेंगे और ऑरिगेनो स्प्रिंकल करेंगे। अब गैस को हम दोबारा ऑन करेंगे, लो फ्लेम पर इसे ढक कर पकाएंगे तब तक जब तक चीज़ अच्छे से मेल्ट नहीं हो जाता। तो ये देखिए चीज़ जो है वो बढ़िया तरीके से मेल्ट हो गया है। बहुत ही क्रिस्पी ये सैंडविच बनकर तैयार हुआ है। आप इसे सैंडविच की जगह पिज़्ज़ा भी कह सकते हैं, नाम जो भी दीजिए पर इसे बनाइए ज़रूर, क्योंकि ये आपको बहुत पसंद आने वाला है। कैसी लगी है रेसिपी आप मुझे कमेंट करके ज़रूर से बताइएगा। वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा। जल्द ही मिलेंगे हम अगली रेसिपी के साथ में, तब तक के लिए बाय बाय।